तो आज का सेशन हम शुरू करते हैं और यहाँ से हम देखते हैं डिस्काउंट कंप्लीट एक ही वीडियो में, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए क्वेश्चन में क्या कहा गया है, और discount of 20% on the market price of article is allowed and then the article is sold for rupees 1380, market price of the article is. एक वस्तु के अंकित मूल्य पर 20% का डिस्काउंट दिया जाता है और फिर वस्तु को 1380 में बेचा जाता है। वस्तु का अंकित मूल्य क्या होगा? आपके पास कोई एक आर्टिकल है, आपने उस पर कितने का डिस्काउंट दिया? 20% का डिस्काउंट दिया, और 20% का डिस्काउंट देने के बाद वो बिका कितने में? 1380 में, ठीक है। तो हमसे बोला गया अंकित मूल्य क्या है, कोई दिक्कत की बात नहीं है। मान लीजिए उस आर्टिकल का मार्केट प्राइस एक्स रुपए है, ठीक है, ये जो एक्स है मार्केट प्राइस है, और कभी भी याद रखना जीवन में कि क्रय मूल्य यानी कॉस्ट प्राइस और मार्केट प्राइस यानी अंकित मूल्य, ये दोनों अपने आप में हमेशा जो होते हैं वो सौ परसेंट होते हैं। तो अगर मैं इसे मार्केट प्राइस मान रहा हूँ, यानी ये अपने आप में कितना परसेंट है, तो सौ परसेंट है, और मैंने इस पर कितने का डिस्काउंट दिया, बीस का, यानी सौ पर बीस का डिस्काउंट यानी कितने में बेचा मैंने, अस्सी में बेचा है, और ये बराबर हो गया है हमारे किसके, तो ये बराबर हो गया है हमारे तेरह सौ अस्सी के। यानी ये आर्टिकल है, इसको इसके अस्सी परसेंट पर बेचेंगे तो ये तेरह सौ अस्सी में बिकने वाला है भाई, ठीक है। अगर हम बात करेंगे तो 20 से 4 बार में जाएगा और 20 से हमारा 5 बार में जाएगा। 4 से वैल्यू काटेंगे, 4 का 3 गुना 12, 4 का 4 गुना 16, 4 पचे 20, तो x की जो वैल्यू आ जाएगी वो कितना हो जाएगा, तो 345 इंटू पाँच हो जाएगा। बहुत आसानी से आप इसे कर पाएंगे। पचा पच्चीस, पाँच चौके बीस, बाईस, पाँच तीन पंद्रह, दो सत्रह, सत्रह सौ पच्चीस आंसर है। कौन सा ऑप्शन है, तो ऑप्शन नंबर जो सी है वो करेक्ट आंसर है, ठीक है। अब यहाँ सवाल देखिए, ये क्वेश्चन है आपका सी एच एस एल 25 मई 2022। क्या कहा गया है, एक निश्चित लैपटॉप की कीमत पर 20% का डिस्काउंट दिया जाता है, फिर कम की गई कीमत पर 20 और परसेंट का डिस्काउंट दिया जाता है, ठीक है। क्रमिक यहाँ डिस्काउंट की श्रृंखला कितनी एकल डिस्काउंट के बराबर है, यानी कितने बट्टे के बराबर है। यानी पहले आप क्या कर रहे हैं कि आप यहाँ पर किसी आर्टिकल को, the price of a certain laptop is discounted by twenty percent, again reduce price is again discounted by twenty percent, तो सक्सेसिव डिस्काउंट कितने का होगा। यानी आप किसी दुकान में पहुंचे, आप क्या बोले, भैया प्लीज़ भैया डिस्काउंट दे दीजिए बीस परसेंट का, भैया रोज़ यहीं से सामान लेके जाते हैं, तो बीस परसेंट का डिस्काउंट मिल गया। उसके बाद आपको पता चला कि क्रेडिट कार्ड पर बीस परसेंट का और डिस्काउंट है। आप ठहरे जुगाड़ू आदमी, कहीं से ना किसी से क्रेडिट कार्ड उठा के किसी का लेते आए, आपको बीस परसेंट और कम मिल गया। यानी पहले उस वस्तु को कम करवाया गया और फिर कम की गई कीमत पर और कम करवाया गया, यानी आपको दो डिस्काउंट मिले। अब आप बताओ ये कितने के बराबर है। फॉर्मूला पढ़ाए हैं, बताइए, जो फॉर्मूला पढ़ाए हैं उस फॉर्मूले के माध्यम से आप क्या बोलेंगे, तो बोलेंगे सर ये फॉर्मूला हमारा हो जाएगा A plus B minus A B upon hundred, ठीक है। तो अगर हम बात करते हैं तो ए की वैल्यू हमारी कितनी है बीस, फिर उसके बाद यहाँ कितनी है बीस, और माइनस हो जाएगा हमारा बीस इंटू बीस बटे सौ। कितने प्यार से आप आराम से इसका आंसर दे पाएंगे। बोलेंगे सर देखो दुनिया में इससे आसान तो कुछ भी नहीं है, चालीस में से चार घटाना है, बस यही तो काम रह गया सर, यानी छत्तीस परसेंट का डिस्काउंट है। हालांकि परसेंटेज में भी ये क्वेश्चन आपसे पूछा जाएगा कि पहले आपने किसी वस्तु की कीमत को कम की, फिर उसके बाद कम की गई कीमत को आपने और कम की, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, कितने परसेंट कमी आई, तो छत्तीस परसेंट की कमी आई, चालीस की कभी कमी नहीं आती है। इसीलिए मैंने शुरू में बताया था कि पचास प्लस पचास सौ नहीं होंगे, पचास पचास पिछहत्तर आएंगे, ठीक है।
चलिए आ जाइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्या कहा गया है क्वेश्चन में भाई। देखो यहाँ पर कहा गया है कि एक वस्तु पर 12% और 15% के दो क्रमागत बट्टा दिया गया है, तो ये हमारा कितने परसेंट के बराबर है ये बताओ। यानी आपने दो अलग अलग डिस्काउंट दिए हैं, एक डिस्काउंट 15 का, दूसरा डिस्काउंट 12 का। देखते हैं हमारा सबसे पहले कौन सा मुन्ना या मुन्नी ऐसी है जो सबसे पहले आंसर देता है। जल्दी से बताओ कमेंट बॉक्स में कितना आएगा। ये मैं कैलकुलेट करूंगा तो उससे मुझे फ़ायदा होगा, आप कैलकुलेट करोगे तो आपको फ़ायदा होगा। हमें फ़ायदा नहीं चाहिए, हमें हो रखा है ऑलरेडी, हम एक्साइज इंस्पेक्टर हैं, ठीक है, इंस्पेक्टर रैंक पे हैं, तो हमें अब सिलेक्शन की ज़रूरत नहीं है भाई, अब सिलेक्शन की ज़रूरत आपको है। तो मुझे लग रहा है कि इसका आंसर आपको देना चाहिए, ठीक है। चलिए देखते हैं तो यहाँ पर क्या कहा गया है। पहली बात तो हम आपको एक छोटी सी बात बता दें, इस सवाल को बिना सॉल्व किए आंसर आप दे सकते थे, ओनली वन सेकेंड। मतलब दिमाग भी अगर इंसान के ठिकाने पे रहता ना तो यहाँ पर सिर्फ क्वेश्चन को देख के मात्र एक सेकेंड में आंसर दे देता। और मैं फिर से कह रहा हूँ कि ये क्वेश्चन मैंने घर पर नहीं बनाया, ये आपके cgl के पेपर का क्वेश्चन है। ये जो बच्चा तुक्का भी मार रहा है ऑप्शन नंबर एक करके, बाबू तुम एक छोटी सी बात तो समझ जाते, और वो क्या समझ जाते कि कभी भी डिस्काउंट जब तुम पढ़ते हो, जैसे मानो अभी आपने देखा कि बीस और बीस का डिस्काउंट, तो बीस और बीस का डिस्काउंट यानी ये हमेशा चालीस से कम होगा, पचास पचास का डिस्काउंट यानी हमेशा सौ से कम होगा, दस और दस का डिस्काउंट यानी बीस से हमेशा कम होगा। उसी तरीके से आप इस क्वेश्चन में देखते तो बोलते सर पंद्रह और बारह सत्ताईस, यानी हमेशा हमारा आंसर सत्ताईस से कम होगा। ना ये सत्ताईस से कम है, ना ये कम है, ना ये कम है, भाई एक ही तो ऑप्शन है, टिक कर देते हैं ना, क्या जरूरत थी यहाँ पर आपको सॉल्व करने की बताओ। कभी तो यार ऑप्शन पर भी निगाहें डालो, किस लिए एग्जामिनर ने ऑप्शन दिया था? सोचा था कभी आपने यहाँ पर कि ऐसा भी हो सकता है? ऑब्जेक्टिव पेपर हो रहा है जनाब आपका, सब्जेक्टिव पेपर नहीं हो रहा, यूपीएससी का पेपर नहीं लिख रहे हैं कि आपको अपनी ज्ञान सिद्ध करनी है यहाँ पर बैठ के कि नहीं मुझे तो इतना आता है। भाई सिंपल यहाँ सब्जेक्टिव तरीके से यहाँ पर जो है, सॉरी ऑब्जेक्टिव तरीके से ध्यान देते कि कभी भी दो डिस्काउंट जो होते हैं वो अपने सम से कम ही होते हैं, और क्यों कम होते हैं वो भी कारण देखिए। जैसे आप जब डिस्काउंट निकालते हैं तो आप क्या करते हैं, तो बोलते हैं सर ये हमारा ए है और फिर ये हमारा बी है, और आप माइनस करते हैं किसको, इन दोनों के प्रोडक्ट को। तो जब आप मेरे भाई यहाँ पर एक तरीके से माइनस करने पे लगे हुए हैं, आप यहाँ सत्ताईस में से कुछ माइनस कर रहे हैं तो वैल्यू हमेशा कम ही ना आएगी, इसीलिए कम वाला आंसर था, ठीक है। तो आपने कहा सर पंद्रह बारह कितना होता है, सत्ताईस होता है। अब यहाँ पर अगर हम देखेंगे तो पाँच से आपका तीन बार में गया और पाँच से आपका कितनी बार में जाएगा, तो दो बार में, ठीक है। फिर उसके बाद आप यहाँ काटो दो से छः बार में और दो से आपका दस बार में, अट्ठारह बटे दस यानी वन पॉइंट एट चला जाएगा। तो सत्ताईस में से गया छब्बीस यानी पच्चीस दशमलव दो परसेंट का हमारा क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो हम दोनों तरीके से इसका आंसर दे सकते हैं, बाई ऑप्शन भी दे सकते हैं और बाई मेथड भी दे सकते हैं भाई, दोनों हमारे पास सुविधा उपलब्ध है। और ये तुक्के मारने वाले ज़रा सोच के तुक्का मारना, समझे ना। आ जाइए तीसरा क्वेश्चन हमारा है मेंस का, ठीक है। क्या कहा गया इस सवाल में देखिए, article is sold for rupees fifty four thousand one hundred twenty after two successive discount of twelve percent and यहाँ पर eighteen percent, what is the market price of the article. ऐसे सवाल पेपर में आता है, यानी एक क्वेश्चन ये रहता है कि एक डिस्काउंट के बाद कीमत इतने की है तो मार्केट प्राइस कितना था। एक और क्वेश्चन रहता है कि अगर दो डिस्काउंट फलाना फलाना परसेंट देने के बाद कीमत इतनी है तो मार्केट प्राइस कितना था। तीसरा सवाल हमारा ये रहता है कि तीन डिस्काउंट देने के बाद अगर हमारा मार्केट प्राइस इतना है या सेलिंग प्राइस इतना है तो मार्केट प्राइस कितना था। कई सारे तरीके होंगे, ठीक है। दो डिस्काउंट दिया गया, एक बारह का और एक अठारह का, और उसके बाद ये इतने में बेचा जाता है। मान लीजिए मैंने किसी वस्तु की कीमत को एक्स माना, ठीक है, उसके बाद पहला डिस्काउंट जो मैंने दिया है वो बारह परसेंट का दिया है, यानी मैं ये कहूंगा कि अगर मान लो आइटम हमारा सौ का था तो सौ में हमारा बारह का डिस्काउंट, तो हंड्रेड माइनस बारह कितना हो जाएगा, यानी वो बिकेगा हमारा एटी एट में। दूसरा अगर हम बात करते हैं तो मान लेते हैं आइटम अगर हमारा सौ का था तो उसमें हमारा अठारह का डिस्काउंट है, तो सौ में से अठारह गया तो हमारा बिकेगा कितने में, बयासी में बिकेगा। यानी ये पहले डिस्काउंट के बाद, फिर ये दूसरे डिस्काउंट के बाद और दो डिस्काउंटों के बाद ये वस्तु बिकी कितने में है, तो चौवन हज़ार एक सौ बीस में। अब जनरली आदत क्या होती है कि हमें यहाँ पूरा सॉल्व करने की, यार क्यों सॉल्व करोगे ये बताओ ना, डिजिटल सम किस दिन काम आना है, किस दिन के लिए डिजिटल सम पढ़ाया था जरा बताना यहाँ पे एक बार आप अपना क्वेश्चन, ये मेंस का क्वेश्चन है, देखो पहले वही ऑप्शन है जो ssc ने दिए हैं, मैंने खुद से कोई ऑप्शन के साथ छेड़छाड़ नहीं किया है। मेरे पास जब भी ऐसा क्वेश्चन आता है, चाहे परसेंटेज का क्वेश्चन हो, कंपाउंड इंटरेस्ट का क्वेश्चन हो, डिस्काउंट का क्वेश्चन हो, जिन सवालों को आप एक सीरीज में बना रहे हैं, क्या जरूरत है आपको वहां पर जो है वो सॉल्व करने की। आप वहां पर डिजिटल सम लगाइए ना, मना किया है किसी ने आपको, सॉल्व करिए, शॉर्ट में आंसर आ जाएगा डिजिटल सम से आपका, ठीक है। आप यहाँ सीधा सीधा बोलेंगे सर एक्स लेते हैं, यहाँ पर डिजिटल सम का मतलब मात्र इतना हो गया कि अंकों को जोड़ना और कुछ नहीं करना है आपको, ठीक है। तो आप यहाँ पर बोलेंगे सर ये हमारा एक्स हो गया, आठ और आठ सोलह, सोलह को आपस में जोड़ोगे तो सात आ जाएगा बट्टे में एक, ठीक है। आठ और दो दस का मतलब कितना हो गया, एक हो गया, ठीक है। पांच और चार नौ, एक दस, दस दो बारह, बारह को आपस में जोड़ोगे तीन आ जाएगा। तो x की वैल्यू आपकी कितनी आ जाएगी, तो x की वैल्यू आपकी तीन बटे सात आ जाएगी, क्योंकि ये सात चला जाएगा उधर बट्टे में। अब आप मुझे एक बात बताइए सर, जब भी नीचे सात आता है तो मैं कोशिश क्या करता हूं इसको वन बनाने की, और सात हमारा वन एक ही संख्या से गुना करने के बाद बन सकता है और वो है चार, क्योंकि जब सात को आप चार के साथ गुना करते हैं तो अट्ठाईस बन जाता है और अट्ठाईस का डिजिटल सम कितना होता है, वन होता है। हमें हमेशा डिनोमिनेटर में वन बनाना होता है, तो अगर मैंने नीचे चार से गुना किया तो मैं ऊपर भी चार से गुना करूंगा, ऊपर चार इंटू तीन हमारा हो जाएगा बारह, बारह को फिर से आपस में जोड़ो तो डिजिटल सम आ गया आपका तीन, और डिजिटल सम अगर आपका तीन आ गया तो कौन सा ऑप्शन आपका डिजिटल सम तीन दिख रहा है, तो यहां पर सात प्लस पांच बारह, बारह का मतलब तीन, यानी एक ही ऑप्शन, ऑप्शन नंबर सी है। किसने कहा सॉल्व करने को, नहीं करना होता। ये तो खैर छोटा डेटा था, कल के दिन आपके चार भी डिस्काउंट दे दिए गए होते ना, तब भी आप यहां पर डिजिटल सम से लगा लेते कि ये मार्केट प्राइस है, पहले डिस्काउंट के बाद की कीमत, दूसरे के बाद की कीमत, सेलिंग प्राइस। डिजिटल सम निकाला, फंसाया क्वेश्चन को और ऑप्शन नंबर सी फंस गया, आंसर हो गया हमारा बस। हाँ, डिजिटल सम अगर नहीं लगता, किसी दो ऑप्शन में लगता तो हम यूनिट डिजिट देखते, किस्मत खराब रहती कि यूनिट डिजिट भी मैच कर जाए, डिजिटल सम भी मैच कर जाए, तो शायद हमें सॉल्व करने की जरूरत पड़ती। बट हमेशा आप लोग जो है यहाँ पर ऑप्शंस पर भी फोकस किया करो, you are giving the objective paper not the subjective paper, इस बात को ध्यान रखना है, ठीक है। चलिए आ जाइए नेक्स्ट क्वेश्चन की यहाँ बात करते हैं। अगला सवाल क्या कहा है, एक स्टडी टेबल का अंकित मूल्य बत्तीस सौ रुपए है, दो क्रमिक छूट के बाद इसे दो हजार चार सौ अड़तालीस रुपए में दिया जाएगा। यदि पहला डिस्काउंट दस परसेंट का है तो दूसरा कितना होगा। अक्सर ऐसा सवाल पेपर में पूछा जाता है।
ठीक है, कि कोई वस्तु है फलाने रुपए की, ठीक है, दो डिस्काउंट के बाद, तीन डिस्काउंट के बाद, चार डिस्काउंट के बाद वो इतने में बिक गई, बताओ पहला हमारा इतना था तो दूसरा कितना होगा। अब इस सवाल को सॉल्व करने का हमारे पास कई सारे तरीके हैं। जैसे पहला तरीका हम यहाँ पर जो है वो सीरीज मेथड लगा सकते हैं, ठीक है, दूसरा तरीका हम यहाँ पर ऑप्शन के साथ खेल सकते हैं, तीसरा तरीका हम यहाँ पर डिजिटल सम के साथ खेल सकते हैं। मतलब हमारे पास कई सारे वैरायटीज हैं, बट मैं आपको एक ऐसा जेन्युइन मेथड दूंगा जिससे आप ऐसे सवालों को आज के बाद कभी भी बना पाएंगे, कोई टेंशन की बात नहीं होगी। आप बोलोगे सर हमारे पास कोई आर्टिकल था बत्तीस सौ रुपये का, ठीक है, इस बत्तीस सौ रुपये के आर्टिकल पर पहली बात हमने डिस्काउंट दी थी और वो हमने कितने का दिया था, तो दस परसेंट का डिस्काउंट हमने दिया था सर, ठीक है। उसके बाद ये आर्टिकल कुछ में बिका होगा, फिर उसके बाद हमने एक और डिस्काउंट दिया और तब जाकर फाइनल जो हमारा आर्टिकल है वो आर्टिकल हमारा कितने में बिका है, तो दो चार चार आठ में बिका है। मतलब यहाँ पर इस आर्टिकल पर दो तरह का डिस्काउंट, पहले दस परसेंट का डिस्काउंट दिया तो इतने में आया, फिर एक और डिस्काउंट दिया तो हमारा दो हज़ार चार सौ अड़तालीस में आया। तो दूसरा वाला पता करना है, हम इससे भी कर सकते हैं। इससे करने के लिए क्या करना पड़ेगा, तो इस संख्या में दस परसेंट कम, किसी भी संख्या का दस परसेंट उससे दस से भाग कर दो, यानी बत्तीस सौ में दस परसेंट कम, यानी अगर हम बात करें तो बत्तीस सौ में हम कितना कम कर देंगे, दस परसेंट, यानी तीन सौ बीस कम कर देंगे भाई। तीन सौ बीस कम करने का मतलब क्या है, दो सौ इसका ले जाना, एक सौ बीस और लेके जाना, यानी हम बात करेंगे अट्ठाईस सौ अस्सी हो जाएगा भाई। दस से दो आपका ऐसे भी आठ आ गया, ग्यारह से तीन आपका आठ आ गया, तो अट्ठाईस सौ अस्सी, यानी दस परसेंट के डिस्काउंट के बाद ये आर्टिकल बिकेगा कितने में, तो दस परसेंट के डिस्काउंट के बाद ये आर्टिकल बिकेगा अट्ठाईस सौ अस्सी में। अब जरा अपना कॉमन सेंस लगाओ यहाँ पे कि अट्ठाईस सौ अस्सी के आर्टिकल को चौबीस सौ अड़तालीस में बेचा जा रहा है, कितने का डिस्काउंट दिया गया होगा, तो निकाल लो यहाँ पे। बोलोगे सर देखो अट्ठाईस सौ अस्सी में से इसे माइनस कर दो तो चार सौ अड़तालीस और दो चार सौ पचास, बावन जोड़ दोगे तो यहाँ पच्चीस सौ, ठीक है, तो यहाँ पर हो जाएगा दस से आपका आठ गया, आपका सीधा ऐसे लिख लो दो हो गया सर, ठीक है, और सात से चार आपका तीन हो गया, आठ से चार चार सौ बत्तीस हो गया मेरे भाई, कितना हो गया यहाँ पर, तो चार सौ बत्तीस, ठीक है। तो अट्ठाईस सौ अस्सी में से अगर आप इसको चौबीस सौ अड़तालीस को घटाते हो चार सौ बत्तीस हो गया, और चार सौ बत्तीस हमारा किसका, तो अट्ठाईस सौ अस्सी का कितना परसेंट है, चार सौ बत्तीस हमारा अट्ठाईस सौ अस्सी का कितना परसेंट है, इंटू हम कितना करेंगे सौ परसेंट, जीरो से जीरो खत्म, दो सौ अट्ठासी से हमारा कितनी बार में जाएगा, ठीक है, तो अगर हम बात करते हैं दो सौ अट्ठासी से, तो दो से काटो मेरे भाई, दो से काटोगे तो ये वन फोर्टी फोर में जाएगा, दो से काटोगे तो पाँच बार में जाएगा, ठीक है। और अगर हम यहाँ काटते हैं तो ये संख्या हमारी तीन बार में जाएगी, कुल मिलाकर पंद्रह परसेंट का डिस्काउंट आएगा। तो दूसरा तरीका हमारा ये भी है, ठीक है, कि पहले हमने इस पर दस परसेंट का डिस्काउंट दिया तो इतने में बिका, और फिर उसके बाद यहाँ पर बीस परसेंट का डिस्काउंट दिया तो हमारा इतने में बिका। तो कैसे कैलकुलेट करेंगे, कितने का डिस्काउंट अट्ठाईस सौ अस्सी के ऊपर इंटू हंड्रेड, पंद्रह परसेंट हमारा निकल के चला आएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, अगला सवाल देखते हैं। अगला सवाल हमसे क्या कहा गया है, अगर हम नेक्स्ट क्वेश्चन देखें तो।
अगला सवाल देखो भाई, अगला क्वेश्चन क्या कहा गया, आठ हजार रुपए पर पैंतीस परसेंट का एक discount है और समान राशि पर बीस परसेंट का, पंद्रह परसेंट का दो और discount के बीच का अंतर ज्ञात करिए। जैसे इस क्वेश्चन की अगर हम बात करते हैं तो मान लीजिए हमारे पास यहाँ पर क्या है, तो बोला गया है कि देखो the difference between a discount of thirty five percent on eight thousand and two successive discount of twenty percent and fifteen percent on same amount. यानी ऐसे भी क्वेश्चन कल के दिन आपके पेपर में आते हैं कि कोई एक पार्टिकुलर वैल्यू है, उस पर अगर आप इकलौता पचास परसेंट का discount देंगे तो कितने का होगा, और अगर आप मान लीजिए ऐसे दो discount देंगे बीस परसेंट का और पंद्रह परसेंट का तो कितने का होगा। पेपर में ऐसा क्वेश्चन पूछा भी जाता है कि जैसे कस्टमर है किसी दुकान पर जा रहा है और दुकान पर जा रहा है तो उसके पास दो ऑप्शन है। पहला ऑप्शन यहाँ पर यह है कि वो चुपचाप पैंतीस परसेंट का discount एक्सेप्ट कर ले, और नहीं तो दूसरा ये है कि वो बीस और पंद्रह परसेंट का discount ले। पहली बात यहाँ पर दोनों केस में कौन से वाले केस में फ़ायदा है, पहले केस में या दूसरे केस में, और जिस भी केस में फ़ायदा है उसमें कितने का फ़ायदा है। तो अगर हम यहाँ बात करते हैं तो पहले वाले केस में मेरा जो discount है वो मेरा discount कितने का है, तो सीधा सीधा पैंतीस परसेंट का है। और दूसरे वाले केस में अगर हम बात करते हैं तो इसमें हमें दो discount मिल रहे हैं, एक बीस के और एक पंद्रह के। तो हम यहाँ पर कैसे लिखेंगे, तो बोलेंगे बीस प्लस पंद्रह माइनस बीस इंटू पंद्रह बटे सौ मेरे भाई, ठीक है। हम यहाँ सीधा सीधा ऐसा लिखेंगे तो ये हमारा कितना हो जाएगा, तो बोलोगे सर पैंतीस और बीस का यहाँ पर पाँच बार में और पाँच का हमारा तीन बार में, तो पैंतीस में से तीन गया यानी यहाँ हो जाएगा हमारा बत्तीस परसेंट। तो कुल मिलाकर मैंने कहा ना यहाँ बत्तीस परसेंट का है और यहाँ कितने का है, पैंतीस परसेंट का है। ज़्यादा discount कौन से वाले केस में है, इस वाले केस में है, ठीक है। क्वेश्चन में हमसे ज़्यादा कम नहीं पूछा है, क्वेश्चन में दोनों का डिफरेंस पूछा है, ठीक है। यहाँ 35 परसेंट का discount, यहाँ 32 परसेंट का discount, डिफरेंस हमारा कितने का, तीन परसेंट का, ठीक है। यानी अगर हम बात करते हैं तो ये जो आठ हज़ार रुपये है, ये आठ हज़ार रुपये हमारा क्या है, तो ये आठ हज़ार रुपये मार्केट प्राइस है, यानी अपने आप में सौ परसेंट का मान है, और मुझे यहाँ पर इन दोनों का डिफरेंस बताना है, यानी तीन परसेंट का मान बताना है। तो हम यहाँ बोलेंगे सर आंसर कितना हो जाएगा, दो सौ चालीस, ऑप्शन नंबर ए जो है वो हमारा सही उत्तर है, ठीक है। चलिए वीडियो को लाइक करते रहेंगे, क्लास कैसी लग रही है वीडियो को लाइक करके बताते रहिए। आज ये सवाल करते हैं। सवाल में क्या कहा है, कहा गया single discount percentage equivalent to two successive discount of ten and twenty five, ten twenty and twenty five. यानी हमारे तीन discount दिए गए हैं, एक हमारा दस परसेंट का है, एक बीस परसेंट का है और एक पच्चीस परसेंट का है, और इन तीनों का जो सिंगल आएगा वैल्यू वो हमारा कितने का आएगा वो बताइए। तो पहले आप यहाँ पर कहेंगे, ठीक है, कि सर हमने अभी सीखा था कि इसे हम किसे सॉल्व करने वाले हैं, तो इसे हम सक्सेसिव के माध्यम से सॉल्व करने वाले हैं। तो पहला discount हमारा कितने का है, दस का है, दूसरा हमारा कितने का है, बीस का है, तीसरा हमारा कितने का है, पच्चीस का है। तो पहले इन दोनों का discount का वैल्यू निकालो। दस और बीस का discount कैसे निकलता है, तो बोलोगे सर दस जमा बीस माइनस दस इंटू बीस बटे सौ, याद है लिखवाया था ऐसे आपको, ठीक है।
तो आप बोलेंगे सर तीस में से दो चला गया यानी अट्ठाईस परसेंट। तो मेरे भाई इन दोनों का discount कितना हो जाएगा, अट्ठाईस परसेंट हो जाएगा। अब आप अट्ठाईस परसेंट को पच्चीस परसेंट के साथ मिक्स करके इनकी discount निकालिए, तो क्या कहेंगे सर अट्ठाईस प्लस पच्चीस और माइनस यहाँ अट्ठाईस इंटू पच्चीस बटे सौ, हालांकि चार और पाँच दोनों हैं तो सौ पूरे कट जाएंगे बहुत आसान से, ठीक है। अट्ठाईस और पच्चीस हमारा कितना हो जाता है, तो तिरपन हो जाता है, माइनस पच्चीस से हम चार बार में काटेंगे, चार से हमारा सात बार में कटेगा, तो तिरपन में से सात गया यानी आंसर हमारा कितना आएगा फोर्टी सिक्स परसेंट। कौन सा ऑप्शन है, तो ऑप्शन नंबर बी जो है वो हमारा करेक्ट आंसर है, ठीक है। चलिए, पढ़ते पढ़ते आप लोग इतने मशगूल हो गए हैं कि आप लोगों को ये नहीं दिख रहा है कि वीडियो को लाइक भी करना है। भाई लाइक कर दो, ठीक है, मोटिवेशन मिलते रहता है उससे और मज़ा आते रहता है, एनर्जी डाउन नहीं होती है, अच्छा फील होता है, ठीक है, और पढ़ाने मज़ा आता है कि चलो बच्चे पसंद कर रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, अगला सवाल क्या कहा गया, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अनिल अपने ग्राहकों को एक टी शर्ट पर पंद्रह परसेंट का discount देता है, फिर भी उसे पच्चीस परसेंट का लाभ होता है। पाँच सौ रुपये अंकित मूल्य वाली टी शर्ट पर वास्तविक मूल्य ज्ञात करें कि क्या होगा। ऐसे क्वेश्चन अच्छे क्वेश्चन होते हैं जहां पर कॉम्बिनेशन होता है हमारा, ठीक है, कि Anil offer his customer a discount of fifteen percent on a T shirt and still make a profit of twenty five percent, what is the actual cost of T shirt marked at इतना। मैंने हमेशा से जब जब यूट्यूब पर पढ़ाया है तब तब मैंने एक गोल्डन फार्मूला दिया है और मैंने हमेशा कहा है कि बच्चों ये फार्मूला आपके पेपर में आएगा, इसके ऊपर क्वेश्चन बनता है। आप सी एच एस एल का इतिहास उठा लीजिए, cgl का उठा लीजिए, mts का उठा लीजिए, मेंस का उठा लीजिए, उस फार्मूले पर क्वेश्चन हमेशा आता रहा है और हमेशा आता रहेगा। लेकिन आप लोग जो काम करते हैं वो ये करते हैं कि वीडियो को लाइक करना भूल जाते हैं। लाइक करिए तो फार्मूला हम बताएंगे, लाइक करिए, चलिए ठीक है, इतना तो हक हमारा बनता है। तो आ जाइए, फॉर्मूला हमारा क्या कहता है, तो फॉर्मूला हमारा ये कहता है कि market price divided by cost price बराबर हो जाएगा किसके, तो बराबर हो जाएगा हमारा हंड्रेड प्लस माइनस प्रॉफिट या लॉस डिवाइडेड बाई यहाँ पर हंड्रेड माइनस discount के। हमेशा इस बात को ध्यान रखना कि कॉस्ट प्राइस के साथ यहाँ discount रहता है और मार्केट के साथ यहाँ प्रॉफिट या लॉस रहता है। कारण हम बता रहे हैं क्योंकि जब ये वैल्यू इधर जाएगी तो सेलिंग प्राइस बना देगी और जब ये वैल्यू जाएगी इधर तो सेलिंग प्राइस बना देगी। क्वेश्चन में हमेशा ऐसा वैल्यू होता है कि प्रॉफिट का परसेंट दे देगा, discount का परसेंट दे देगा और मार्केट प्राइस दे देगा, कॉस्ट प्राइस पूछेगा, या इनमें से किसी भी तीन का मान देके चौथे का मान आपसे पूछता ही पूछता है। तो वहाँ पर आपका ये फॉर्मूला काम में आ जाता है। आप यहाँ पर सेम तरीका बोलेंगे, बोलेंगे सर ये फॉर्मूला जो आपने दिया है वो क्या है, तो फॉर्मूला में हमारा M P upon C P बराबर हो जाएगा किसके, तो हंड्रेड प्लस माइनस प्रॉफिट या loss divided by hundred minus discount के। भाई क्वेश्चन में यहाँ पर कहा गया है, ठीक है, कि discount हमारा पंद्रह का है और प्रॉफिट हमारा पच्चीस का है, ठीक है। साथ में ये जो हमारा पाँच सौ रुपये है ये क्या है, तो मार्केट प्राइस है। क्वेश्चन में हमसे क्या कहा है कि अपने ग्राहकों को टी शर्ट पर पंद्रह परसेंट की छूट देता है, पाँच सौ रुपये अंकित मूल्य का क्रय मूल्य क्या है, तो अंकित मूल्य तो बता रखा है ना कितना है, पाँच सौ रुपये है। तो हम अंकित मूल्य के बारे में बोलेंगे, अंकित मूल्य हमारा पाँच सौ है, सीपी के जगह पे यहाँ हम सीपी रखेंगे।
आप मुझे बताइए, प्रॉफिट होगा तो जोड़ दीजिएगा, लॉस होगा तो घटा दीजिएगा। पच्चीस परसेंट का प्रॉफिट है, सौ प्लस पच्चीस यानी हो जाएगा हमारा एक सौ पच्चीस भाई। और डिस्काउंट हमारा कितने का है, पंद्रह का है, सौ माइनस पंद्रह यानी हो जाएगा पचासी का। पाँच से काटो सत्रह बार में, पाँच से काटो पच्चीस बार में, पच्चीस से सीधा का सीधा बीस बार में कटेगा, बीस इंटू सत्रह कितना हो जाएगा, सत्रह इंटू दो यहाँ चौंतीस, तीन सौ चालीस। ये हमारा सीपी का मान होगा, ये हमारा कॉस्ट प्राइस होगा। ऑप्शन नंबर जो ए होगा वो हमारा क्या होगा, करेक्ट आंसर होगा। ठीक है, मैंने ये फॉर्मूला क्यों बताया, मैंने फॉर्मूला इसीलिए बताया क्योंकि कल के दिन ऐसा हो सकता है कि आपका जो डिस्काउंट है वो सात परसेंट का हो, आठ परसेंट का हो, नौ परसेंट का हो, जिसका परसेंट निकालना बड़ा मुश्किल सा हो जाए। तो अगर आपको ये फॉर्मूला पता होगा तो बड़े आसानी से आप इसके अंदर फिट करके रख सकते हैं, बना सकते हैं। कई भी यहाँ पर बहुत हाई हाई लेवल के क्वेश्चंस बनते हैं जो इस फॉर्मूले से बहुत आसानी से सॉल्व हो जाते हैं। जिस बच्चे की इसके ऊपर पकड़ है वो बड़े आसानी से बना लेता है, जिसकी पकड़ नहीं है उसको थोड़ी सी मुश्किलें आती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन एक और आपके सामने है, जल्दी से इसका भी आंसर बता दीजिए तो मुझे लगेगा कि हाँ हमारे बच्चों ने बिल्कुल सही तरीके से फॉर्मूला याद कर लिया है और ये क्वेश्चन mts में पूछा गया है। एक ही कैटेगरी के क्वेश्चन अलग अलग परीक्षाओं में पूछे जाते हैं, आपको बस यहाँ ध्यान रखना होता है अपने कंसेप्ट के बारे में कि अंकित मूल्य आठ सौ चालीस रुपये है, इस पर जो है यहाँ पंद्रह परसेंट का डिस्काउंट मिल रहा है, उन्नीस परसेंट का लाभ मिल रहा है, तो क्रय मूल्य क्या होगा। सेम क्वेश्चन है, M P C P profit percent discount percent, जल्दी से बताओ, यहाँ देखते हैं कौन आंसर दे देता है। कुछ इस प्रकार के सवाल हमेशा सी एच एस एल के फेवरेट रहे हैं हमेशा। जैसे ऐसा क्वेश्चन कहा जाता है कि एक फुटकर विक्रेता कमीजों पर इस प्रकार से डिस्काउंट देता है कि तीन खरीदने पर दो मुफ्त पाइए, तो जो हमारा डिस्काउंट होगा वो हमारा कितने का होगा। और ये शुरू से सी एच एस एल का फेवरेट रहा है, ये सी एच एस एल के बाहर कभी पूछा भी नहीं गया cgl में या और परीक्षाओं में, लेकिन ये भी एक डिस्काउंट का पार्ट है, ऐसा क्वेश्चन भी पूछा जाता है, आप कैसे बताएंगे। तो मान लीजिए आप दुकानदार हैं, ठीक है, आपके दुकान में कुल मिलाकर पांच आइटम रखे गए हैं। मान लीजिए यहाँ पर पाँच रुपये, यहाँ पर पांच शर्ट रखे गए हैं, एक दो तीन चार पाँच। मैं कस्टमर हूँ और मैं आपके दुकान में आया हूँ, मैंने कहा कि भैया हमें डिस्काउंट चाहिए, तो आपने यहाँ पर कहा कि भैया आप यहाँ तीन खरीद लो, कितना खरीद लो, तीन खरीद लो, आप इन तीनों को बाई करो, मैं आपको यहाँ दो फ्री दे दूंगा। ठीक है, तो मैं यहाँ बोलूँगा अच्छा डिस्काउंट हमारा कितने का होगा ये ज़रा बताना कि डिस्काउंट जो है वो हमें कितने का मिलने वाला है। तो डिस्काउंट का परसेंट हमेशा क्या होता है, डिस्काउंट का परसेंट का मतलब हमेशा दोस्तों ये होता है यहाँ पर कि आपको कितने का डिस्काउंट मिला divided by market price into हमारा हंड्रेड। ठीक है, ये हमारा हो जाता है। यानी अगर हम बात करें तो मुझे डिस्काउंट मिला दो आइटम का, कितने का, दो का, और मार्केट प्राइस का मतलब हो गया टोटल आइटम, कि टोटल आइटम कितना। भाई मैं दुकानदार हूँ, मेरे दुकान में पांचों आइटम्स रखे हैं, तो यानी मेरा मार्केट प्राइस पाँच रुपये का होगा ना, मैं पाँच रुपया में दो रुपया का ऑफर दे रहा हूँ। ठीक है, तो वही बात है, दो रुपये का ऑफर मिल रहा है कितने में, पाँच में। तो जब भी ऐसा क्वेश्चन आए यहाँ पर कि बाई थ्री गेट टू, तो जितना फ्री मिला वो यहाँ लिखो और डिवाइड कर दो किसके साथ, टोटल के साथ, तो टू बाई फाइव, और परसेंटेज में बदलने के लिए क्या करेंगे, सौ के साथ गुना कर देंगे, बिल्कुल सही उत्तर आएगा भाई। तो आंसर कितना दोगे, बोलोगे सर चालीस परसेंट। कौन सा ऑप्शन है, तो ऑप्शन नंबर डी जो है वो हमारा सही उत्तर है। ठीक है।
बिल्कुल ऑप्शन नंबर डी जो है वो हमारा क्या है, सही उत्तर है। ठीक, अब हमारे और भी क्वेश्चंस हैं डिस्काउंट पे जो मैंने आप लोगों के लिए छोड़ दिया है, और इन क्वेश्चंस को आप थोड़ा लगाइएगा, समय के अभाव के कारण जो है इन सवालों को मैं नहीं करा पा रहा हूँ। अपनी तरफ से पूरा खींचने का कोशिश किया जितना खींच सकता था, ठीक है, और समझाते समझाते, ऐसा नहीं कि बस हवा में उड़ाना है। और आज का जो सेशन का हमारा पीडीएफ है वो आपको मिलेगा रैंकर्स गुरुकुल और maths by Aditya Ranjan, ये दो टेलीग्राम पर। इसके अलावा बात करें तो हमारे मैथ्स के दो स्पेशल बैचेज आते हैं, एक हमारा रिकॉर्डेड बैच आता है, एक हमारा लाइव बैच आता है, ठीक है। जिन बच्चों को मैथ्स का तैयारी करनी है भारत में किसी भी एग्जाम के लिए, तो मैथ्स का रिकॉर्डेड बैच ले सकते हैं। कहाँ से? आरजी विक्रमजीत एप्लीकेशन से, और ये उसका इंक्वायरी, ये उसका इंक्वायरी नंबर है, आप इस पर बात कर सकते हैं। बाकी हमारी क्लास आज की कैसी लगी वो ज़रूर बताइएगा यहाँ पे, और मेहनत करिए अच्छे तरीके से, ठीक है, सफलता कदम आपकी ज़रूर चूमेगी भाई, ठीक है। खुश रहो, मस्त रहो, ध्यान रखो और भौकाल मचा दो, टेंशन मत लो जब तक हम यहाँ हैं, ठीक है। आपको कोई टेंशन नहीं हो सकता है मैथ्स में, अपने तरफ से मैं पूरी जान लगा रहा हूँ आप लोगों के लिए, आपको भी मेहनत करते चलना है। पूरा रेगुलर हूँ और मेहनत कर रहा हूँ, कंटेंट में भी कोई कसर नहीं छोड़ा आप लोगों के लिए, बस आपको अपने लिए मेहनत करना है और अपने लिए सफलता लेनी है। पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना, दस हज़ार प्लस लाइक पहुँचाना भाई, ठीक है। Thank you.